दोस्तो इस धर्ती पर कई ऐसी क्रियेचर है जिनकी अलग-अलग प्रजाती साइज में बड़ा भारी डिफरंड होता है जिन में हमें कुछ को देखा भी होगा और कुछ को नहीं भी दिखा होगा दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको मिलवाने जा रहे है कुछ ऐसे जानवरों को जो दिखने में मेहच, क्यूट और साइज में छोटे होते है तो दोस्तो वीडियो को बीना स्क्रिप करे हुए एंड तक बने रहे साथ में आप नव वीवर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना दोस्तो सबसे पहले हम बात करेंगे पिग्मी मार्मो सेट के बारे में दोस्तो आप सभीने बंदर को तो कही ना कही देखाई होगा चाहे गाव हो या फिर शहर आपको आसानी से नजर आ जाते हैं लेकिन आज हम इस बंदर के बारे में बात करने वाले हों देखने में बेहट क्यूट और साइज में छोटे होते हैं दोस्तो ये बंदर दुनिया का सबसे सोटा बंदर में से एक है उन्हें फिंगर मंकी नाम से भी जाना जाता है उनकी साइज एक टमाटर जितनी होती है ये बंदर हमें दक्षिणी अमेरिका में पस्तिमी अमेजन बेसिंग दिखने को मिल जाते हैं उनकी साइज एक फिंगर जितनी होती है ये बंदर का वजन 100 ग्राम जितना होता है और उनकी पुन्च की साइज 20 सेंटीमीटर जितनी लबी होती है जो कि उने एक पेड़ पर से दूसरे पेड़ पर चड़ने में इस्तमाल करते है उनके पंजे सोटे होने के कारण उने पेड़ पर चड़ने में भी काफी आशानी रहती है ये बंदर की एक खासियत भी है कि उनका सर को 360 डिगरी एंगल तक गुमा सकते है ये बंदर खाने में चोटे सोटे पौदे इंसेट को पसंद करते है उनकी साइज उतनी सोटी होने के कारण लोगों ने पालने का यादा शौख रखते है दोस्तों अब देखते हैं बुष बेबी को ये इस्ट आफरिका में पाए जाने वाला सबसे सोटा जील है और ये दिखने में भी बेहर क्योर दिखते है बुष बेबी आसानी से लंबी शलांग लगा लेते हैं जो की 15 फिट तक लगा लेते हैं साइज में है वो चूहे जितने चोटे होते हैं उनकी साइज एक बड़े चूहे जितनी होती है उनकी बॉड़ी पर हमें ब्राउन, ग्रे और यलो रंग दिखने को मिल जाते हैं उनकी साइज छोटी होने के कारान कई लोग उने पेट की तरह पानने का शौक भी रखते हैं दोस्तो आज के वीडियो में बस इतना ही वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताए और दोस्तो वीडियो को आखीर तब देखने के लिए धन्यवाद